नमस्कार दोस्तों, सिविल सॉल्यूशन में आप सभी का स्वागत है और आज हम बात करेंगे अपने नए टॉपिक के बारे में जो कि मेज़रमेंट सीट है। तो जो हम construction Site पे अपने काम करते हैं तो उसका जो लेंथ, विड्थ और बाकी जो डेटा है वो किस प्रकार से भरा जाता है और कहाँ भरा जाता है, उसी के बारे में आज हम बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, अभी हम अपने मेज़रमेंट सीट पे आ चुके हैं और ये खास हम आपके लिए लाए हैं ताकि आपको इसके माध्यम से जानकारी दे सकें। तो इसमें आपको सारा डिटेल देखने को मिल रहा है कि कौन सी कंपनी है, उसके इंडिपेंडेंट engineer कौन है, कौन सा काम है और क्या काम है, कहाँ से कहाँ तक है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको ऊपर में दी गई है। उसके बाद आप देख सकते हैं किस सेक्शन का काम है, तो अगर हाईवे का है, मटेरियल का है या फिर सर्वे सेक्शन का है, ब्रिज सेक्शन, स्ट्रक्चर, तो वो भी आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद R F I number, R F I number क्या होता है ये हम आप, आप अगले वीडियो में आपको ज़रूर बताएंगे। और जो इंस्पेक्शन का डेट है, यानी जिस दिन ये काम हो रहा है उस दिन का ये आपको डेट देना है। उसके बाद आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन ऑफ आइटम, डिस्क्रिप्शन में आपको कौन सा वर्क है वो आपको भरना है। जैसा कि आपको एम ट्वेंटी कंक्रीट या जो भी एम फिफ्टीन कंक्रीट यूज़ हो रहा है वो। उसके बाद आपका कितने नंबर हैं और उसका यूनिट एम क्यूब में हमेशा जब भी हम लोग निकालते हैं तो कंक्रीट एम क्यूब में निकलता है। उसका लेंथ कितना है, ब्रेथ कितना है और डेप्थ कितना है, ये आपको मालूम होने पे ही आप मेज़रमेंट शीट भर सकते हैं। और तीनों को हम मल्टीप्लाई करने पे हमें जो उनका उसका क्वांटिटी है, यानी कितना कंक्रीट हमें यूज़ करना है या उसमें कितना यूज़ हुआ, ये हमें उसमें से पता चलेगा। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर में सिग्नेचर, कंसेशनर जो भी आपके साइट में इंस्पेक्शन करने आएंगे वो इस चीज़ से संतुष्ट होंगे, फिर वो अपना साइन करेंगे। ऐसे ही हम मेज़रमेंट शीट में कंक्रीट, ये हम सिर्फ कंक्रीट का वैल्यू निकाल रहे हैं और इसी शीट पे इसी प्रकार से आपको हम स्टील का भी अगले वीडियो में स्टील किस प्रकार से निकाला जाता है वो भी हम आपको अगले वीडियो में दिखाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।